जय हिंद दोस्तों, मैं Nidhi Ben Chauhan. आज हम करेंगे क्लास टेंथ का 4.2 का क्वेश्चन नंबर टू। इसमें दो पार्ट हैं, तो चलिए पहला पार्ट करते हैं। माना जॉन के पास एक्स कंचे हैं और जीवंती के पास 45 माइनस एक्स कंचे हैं। हमें यहाँ पे बोला गया है कि जॉन और जीवंती के पास कुल कंचे हैं 45, दोनों के पास अलग अलग नंबर नहीं दिए गए हैं और वही हमें फाइंड करने हैं। तो जो हमें फाइंड करना है हम उसे यहाँ पर लेट कर लेंगे, ठीक है। तो माना जॉन के पास एक्स कंचे हैं और जीवंती के पास 45 माइनस एक्स कंचे हैं। पहला नाम जॉन का है, दूसरा नाम जीवंती का है, इसलिए पहले वाले के पास एक्स हो गए और दूसरे के पास 45 माइनस एक्स हो गए। दूसरे सिचुएशन में कह रहे हैं पाँच कंचे खोने के बाद दोनों के पास से पाँच पाँच कंचे अब खो चुके हैं। तो अब क्या सिचुएशन है हमारी, अब हो जाएगी यहाँ पर जॉन के पास, देखो पहले एक्स थे, अब पाँच कंचे खो गए, खो गए का मतलब माइनस हो गए, और यहाँ पे थे पैंतालीस माइनस एक्स जीवंती के पास, जीवंती के पास पैंतालीस माइनस एक्स थे, अब पाँच कंचे खो गए, यानी कि यहाँ भी माइनस कर देंगे पाँच, ओके। पैंतालीस में से पाँच गया तो यहाँ आया चालीस माइनस एक्स, ठीक है। आगे बोल रहे हैं कि दोनों का गुणाकार, पाँच कंचे खोने के बाद दोनों का गुणाकार, देखो ये पाँच कंचे खोने के बाद की सिचुएशन है, तो कह रहे हैं पाँच कंचे खोने के बाद का गुणाकार है हमारा 124, ठीक है। तो यहाँ पे आप लिखेंगे x minus पाँच चालीस माइनस एक्स, गुणाकार है ना, तो बीच में ब्रैकेट, कितना दिया गुणाकार हमको, हमको यहाँ दिया है 124, ठीक है। अब देखो क्या करेंगे, पहले x से इस पूरी ब्रैकेट की गुणा और फिर माइनस पाँच से पूरे ब्रैकेट की हम करेंगे गुणा, ठीक है। तो x को 40 से गुणा करेंगे तो 40 एकम चालीस एक्स, फिर x को करेंगे माइनस एक्स से गुणा तो ये हो जाएगा माइनस एक्स स्क्वायर। अब माइनस पाँच से चालीस को गुणा तो ये हो गया आपका माइनस दो सौ, फिर माइनस पाँच से माइनस एक्स को तो माइनस माइनस प्लस और पाँच एकम पाँच एक्स बराबर एक सौ चौबीस, ओके। अब यहाँ पर देखो चालीस एक्स और प्लस पाँच कितना हो गया, पहले एक्स स्क्वायर ले लेते हैं, माइनस एक्स स्क्वायर, चालीस एक्स प्लस पाँच एक्स पैंतालीस एक्स, ठीक है, माइनस दो सौ, और जो यहाँ एक सौ चौबीस है इसका हम कर देंगे पक्षांतरण, तो ये हो जाएगा माइनस एक सौ चौबीस बराबर zero minus x square plus पैंतालीस एक्स माइनस माइनस प्लस होता है तो दो सौ और एक सौ चौबीस को जोड़ेंगे तो यहाँ आएगा माइनस तीन सौ चौबीस बराबर ज़ीरो। अब देखो ये द्विघात समीकरण बनता हुआ नज़र आ रहा है, बन चुका है, लेकिन कभी भी x का वर्ग यहाँ माइनस में नहीं हो सकता। तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, माइनस ले लेंगे कॉमन, तो अंदर वाले सभी के निशान हो जाएंगे उल्टे। माइनस कॉमन ले रहे हैं तो सभी के निशान उल्टे हो जाएंगे। X square minus forty five x और यहाँ पे हो जाएगा प्लस तीन सौ चौबीस बराबर ज़ीरो। अब करेंगे हम इसके गुणनखंड। तो गुणनखंड करने के लिए क्या करते हैं, यहाँ पे दोबारा करते हैं। एक्स स्क्वायर माइनस पैंतालीस एक्स प्लस तीन सौ चौबीस बराबर ज़ीरो, ये द्विघात समीकरण बन चुका है हमारा। अब इसके हम यहाँ पे अवयव करेंगे, ठीक है। तो अवयव करने के लिए क्या तरीका होता है हमारा, आगे वाला नंबर और पीछे वाले नंबर की गुणा, यानी कि एक गुणा तीन सौ चौबीस, तो कितना हो जाएगा तीन सौ, सॉरी तीन सौ चौबीस, ठीक है। अब तीन सौ चौबीस का लेंगे एलसीएम, दो एकम दो, दो छिक बारह, दो दूनी चार, दो अट्ठे सोलह, दो एकम दो, तीन से करेंगे तीन दूनी छः, तीन सत्ते इक्कीस, तीन निम सत्ताईस, तीन तिया नौ, और ये हो गया तीन एकम तीन, तीन सौ चौबीस का एलसीएम, ठीक है। अब हमें बीच वाले नंबर के दो ऐसे टुकड़े करने हैं कि गुणा करने पर तीन सौ चौबीस आए और प्लस या माइनस करने पर फोर्टी फाइव आए, ठीक है। तो चलिए एलसीएम पे चलते हैं। यहाँ पे हमारे जो गुणनखंड होंगे क्या होंगे वो हमको चेक करना है। देखो तीन तिया नौ, तीन तिया नौ, नौ दूनी अट्ठारह, अट्ठारह दूनी छत्तीस, तीन तिया नौ, और यहाँ पर तीन तिया नौ, नौ दूनी अट्ठारह, अट्ठारह दूनी छत्तीस, तो नौ और छत्तीस। देखो पहले हमेशा बड़ा नंबर लिखेंगे, छत्तीस और नौ। यदि छत्तीस और नौ को गुणा करते हैं, मान लीजिए हमने गुणा किया तो हमारा आंसर आता है तीन सौ चौबीस, ठीक है। और यदि माइनस छत्तीस प्लस माइनस नौ, छत्तीस माइनस छत्तीस और माइनस नौ, यदि हम इन दोनों को प्लस करते हैं तो छत्तीस और नौ जोड़कर आता है माइनस फोर्टी फाइव, ठीक है। तो हमारा आंसर आ चुका है छत्तीस और नौ। हमेशा पहले आप जब भी गुणनखंड करें तो पहला नंबर बढ़ा लें। तो यहाँ पे हमारे गुणनखंड होंगे एक्स स्क्वायर माइनस छत्तीस x, sorry, minus nine x plus तीन सौ चौबीस बराबर ज़ीरो। अब इन दोनों में से हम कॉमन ले सकते हैं एक्स, अंदर बच गया एक्स माइनस छत्तीस, ठीक है। दूसरे ब्रैकेट में भी यही आना चाहिए एक्स माइनस छत्तीस। तो यहाँ पे हम देखो क्या कॉमन लेंगे, यहाँ पे हम कॉमन लेंगे नाइन। निशान के लिए पहले हम लगाएंगे माइनस, चेकिंग कर लेते हैं, minus plus minus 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 plus, minus हमारा ठीक है, एक्स माइनस नौ एक्स माइनस छत्तीस बराबर ज़ीरो। ये हमारा यहाँ पे आंसर आ चुका है। अब हम दोनों के यहाँ पे शून्य निकालेंगे, पहले इसको यहाँ से डिलीट करते हैं, नहीं तो हमारा सम नहीं हो पाएगा, ठीक है। इस तरह से यहाँ से डिलीट कर देंगे तो जगह बन जाएगी पेज में। एक्स, सॉरी पेंसिल नहीं ली, एक्स माइनस नौ बराबर ज़ीरो, एक्स माइनस छत्तीस बराबर ज़ीरो। तो यहाँ पर हो जाएगा एक्स बराबर नौ, माइनस का था पक्षांतरण हुआ, एक्स बराबर छत्तीस, ठीक है, माइनस का था पक्षांतरण हुआ। तो हमारे यहाँ पर दो आंसर आ गए। अब यहाँ पे हमें देखना है कि कौन-कौन से जवाब हमारे हो सकते हैं। हमने यहाँ पर माना था पैंतालीस माइनस एक्स, तो पैंतालीस माइनस एक्स, पैंतालीस माइनस छत्तीस कितना हो जाएगा नौ। और दूसरा भी हम देख लेते हैं, पैंतालीस माइनस एक्स, पैंतालीस माइनस नौ बराबर छत्तीस, ठीक है। तो दोनों जवाब हमारे हो सकते हैं क्योंकि दोनों को जोड़ने पर आ रहा है पैंतालीस, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, अगले पेज पर हम चलते हैं यहाँ से। अगला क्वेश्चन है हमारा कि एक कुटीर उद्योग एक दिन में कितने ऐसे खिलौने बनाता है। एक खिलौना बनाने का खर्च पचपन में से बाद कर देना है, ठीक है। तो यहाँ पर हम मानेंगे निश्चित दिन उत्पादित खिलौनों की संख्या। दूसरा है निश्चित दिन, एक दिन में यहाँ पर लिखेंगे हम खिलौने बनाने की संख्या, खिलौने बनाने की संख्या बराबर है एक्स, ठीक है। उसमें उसके बाद कह रहे हैं कि जितना भी खर्च है वो पचपन में से हमें माइनस कर देना है। तो खिलौने बनाने का खर्च खिलौने बनाने का खर्च, खिलौने बनाने का खर्च हो जाएगा पचपन माइनस एक्स, क्योंकि हमें क्वेश्चन में दिया गया है कि जो संख्या है उसको पचपन में से माइनस कर देना है, ठीक है। इससे एक दिन, एक दिन का खर्च, एक दिन का खर्च हमारा हो जाएगा एक्स गुणा पचपन माइनस एक्स। देखो एक्स को गुणा कर दिया पचपन माइनस एक्स से, और अब बोल रहे हैं क्वेश्चन में गुणाकार होगा सात सौ पचास, एक दिन के खर्च का गुणाकार होना चाहिए सात सौ पचास। तो इसे हम यहाँ पे सॉल्व कर लेंगे। एक्स को पचपन से गुणा करेंगे तो पचपन एक्स, एक्स को एक्स से गुणा करेंगे तो minus x square is equal to सात सौ पचास। अब इसे थोड़ा अरेंज कर लेते हैं, माइनस एक्स स्क्वायर प्लस पचपन एक्स प्लस सात सौ पचास है, इस तरफ आएगा तो माइनस सात सौ पचास बराबर ज़ीरो। कभी भी द्विघात समीकरण माइनस में नहीं हो सकते, इसलिए यहाँ पर हम लेंगे माइनस कॉमन, ठीक है। तो माइनस कॉमन लेंगे तो सबके निशान हो जाएंगे उल्टे, एक्स स्क्वायर हो जाएगा, ये प्लस का है तो माइनस का हो जाएगा, ये माइनस का है तो ये प्लस का हो जाएगा। द्विघात समीकरण हमारा तैयार हो चुका है। अब हमें क्या करना है, इसके गुणनखंड। तो कैसे करते हैं, आगे वाले नंबर और पीछे वाले नंबर की गुणा। तो ये देखो यहाँ पर कर देती हूँ, एक गुणा सात सौ पचास कितना हो गया, सात सौ पचास, ठीक है। अब सात सौ पचास का लेंगे एल सी एम, सबसे पहले दो से दो तिया छः, दो सत्ते चौदह, दो पंजे दस। अब होगा तीन से तीन एकम तीन, तीन दूनी छः, तीन पंजे पंद्रह। अब होगा ये पाँच से पाँच दूनी दस, पाँच पंजे पच्चीस। अब होगा ये पाँच से पाँच पंजे पच्चीस और पाँच एकम पाँच, ठीक है। यहाँ पे हमने गुणनखंड कर लिए। अब हमें पचपन के दो ऐसे टुकड़े करने हैं कि गुणा करने पर सात सौ पचास आए और प्लस या माइनस करने पर पचपन आए, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए पाँच तिया पंद्रह, पंद्रह दूनी तीस, ठीक है। पाँच तिया पंद्रह, पंद्रह दूनी तीस और पाँच पंजे पच्चीस। ये सब चीज़ें आपको प्रैक्टिस से आएंगी। पाँच तिया पंद्रह, पंद्रह दूनी तीस, तो पहले हमेशा बड़ा नंबर लिखें, तीस, पाँच पंजे पच्चीस। इन दोनों को यदि हम गुणा करते हैं तो हमारा आंसर आता है सात सौ पचास, ठीक है। और यदि इन दोनों को हम प्लस करें, देखो कैसे, माइनस तीस प्लस माइनस पच्चीस। यदि इन दोनों को हम प्लस करें तो माइनस माइनस प्लस होता है तो आ जाएगा हमारा माइनस फिफ्टी फाइव। जब भी आप गुणनखंड करें पहले हमेशा बड़ा नंबर लिखें ताकि हमारा सम इजीली सॉल्व हो जाए। तो यहाँ पर हम सम को करेंगे सॉल्व, एक्स स्क्वायर माइनस तीस एक्स माइनस पच्चीस एक्स प्लस सात सौ पचास बराबर ज़ीरो। ओके, इन दोनों में से कॉमन लेंगे एक्स, एक्स माइनस तीस जो यहाँ आया है ब्रैकेट में वही अगले ब्रैकेट में भी आना चाहिए, बराबर ज़ीरो। इन दोनों में से हम कॉमन लेंगे पच्चीस, ठीक है, पच्चीस कॉमन लेंगे, यहाँ लगाएंगे पहले माइनस ताकि हमारे निशान की चेकिंग हो जाए, minus plus minus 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 plus, यानी कि माइनस पच्चीस हमारा निशान बिल्कुल ठीक है। एक ब्रैकेट में एक्स माइनस पच्चीस और एक ब्रैकेट में एक्स माइनस तीस। आगे सम करने के लिए चलते हैं अगले पेज पर, ठीक है। तो हमारे क्या आंसर आए हैं, एक्स माइनस तीस और एक्स माइनस पच्चीस, दोनों का निकालेंगे शून्य, एक्स माइनस तीस बराबर ज़ीरो और एक्स माइनस पच्चीस बराबर ज़ीरो। एक्स यहीं रहेगा, तीस का पक्षांतरण, एक्स यहीं रहेगा, पच्चीस का पक्षांतरण, ठीक है। तो निशान बदल जाएंगे, इसलिए हमारे दोनों जवाब बिल्कुल ठीक हैं। तो मिलते हैं अगले क्वेश्चन के साथ अगली वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।